क्या 2000 के नोट सच में बंध होने वाले हैं क्या 1000 के नोट RBI लाँच करने जारी है और 31 दिशंबर 2019 से पहले क्या आपको 2000 के नोट बैंक में जमा करवाना है और क्या ये खबर सच है कि एक इंसान बस 50,000 के करण सी तक ही यानि कि आप 25,000 के नोट एक्सचेंज कर सकते हो इससे जाता 2000 के नोट आप इसे एक्सचेंज बैंक में नहीं कर सकते हो तो यहाँ पर आखिरकर पूरा आपना क्या है इस बारवे में हम क्प्लिटी डिसकस करेंगे तो अधिक जानने के लिए आप बने रही है हमार साथ देखते ही आज को पूरा वीडियो देखो भई बात यहाँ पर यह है कि RBI ने यहाँ पर एक स्टेटमेंट दिया था कि अब 2000 के ने नोट नहीं आएंगे यानि कि 2000 के जो छपाई है नोट की छपाई यह बंद हो चुकी है और यह न्यूस करीब करीब अक्टूबर मैंने की है इसके बाद से बहुत तरके अफवा आने लगे बहुत तरके रियूमर्स यहाँ पर फैल चुके है और अब जो खबर आपको देखने को यहाँ पर मिल रहा होगा कि 31 दिसंबर 2019 से पहले आपको अपने पूराने मतलब आपके पास जो 2000 के नोट है उसे आप बैंक में जमा कर जबाव और उसके बदले आपको अलग नोट लेना पड़ेगा याने की 500, 200, 100 जो अब चल रहा है वो नोट आपको लेना पड़ेगा और RBI यहाँ पर 1000 के ने नोट लाँच करने जा रही है जो कि आपका एक जनवरी 2019 से लागू हो जाएगा तो कि आखिरकार यहाँ पर सच चपाई की ज़रुत नहीं है और 1000 के नोट फिलाल नहीं आने वाले है अगर कोई ऐसा खबर आपको देता है तो वो पुरा-पूरी अपवा है वो पुरा-पूरी जूट है और 31 दिसम्मर से पहले आपको बैंक में जमा करवाने की कोई ज़रुत नहीं है हम पहले भी इस पर विडियो बना चुके हैं कि ये सच नहीं है तो 1000 रुपे का नोट नहीं आएगा 2000 का नोट बंद नहीं होगा 31 दिसम्मर से पहले आपको कोई भी नोट को जमा करवाने का जरुत नहीं है एक जन्वरी से आपको कोई भी नया नोट यहां पर देखने को नहीं मिलेगा यानि क पूरा-पूरी ये खबर फेक है अफवा है रुमर से तो दोस्तो यही था आज का एक छोटा सा इंपरमेटिव विडियो की 2000 के नोट बंद नहीं होने वाले हैं और 1000 के नोट नए नोट नहीं आने वाले हैं तो दोस्तो उमीद करता हूं आज के वीडियो अच्छा लगा हो जँ मल म सकति वीडियो चल करता हैं और 500 के एांज करता हैं ओ vandaag झीडियो की तोस्तो आज करता हैं जो तोस्तों नहीं होने तोस्तों भादियो करता हैं और 7